हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो चलिए EVS की क्लास को शुरू करते हैं। आज ये EVS की लास्ट क्लास है। जितने भी लेसन बचे हैं इसी वीडियो में सारे लेसन ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद डेली इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस हुआ करेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पाठ 20, 21 और 22 तीन बचे हुए हैं, तो आज इसी वीडियो में तीनों लेसन को पढ़ लेंगे। तो पहले पढ़ेंगे पाठ 20 को, किसके जंगल, जंगल की बेटी। इससे प्रश्न बनते हैं, इस लेसन से प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। सोच सकते हो ये बच्चे पोटलियां लेकर जंगल में क्या करने जा रहे होंगे। जानोगे तो तुम्हारा मन भी चाहेगा तुम ऐसे करो। असल में ये बच्चे जंगल में जाकर कूदते दौड़ते हैं, पेड़ों पर चढ़ते हैं, अपनी कुड़ुक भाषा में गीत गाते हैं, फिर गिरे हुए फूल पत्ते बीन कर मालाएं गुलदस्ते बनाते हैं, जंगली फलों का मजा लेते हैं, तरह तरह के पक्षियों की बोली निकालते हैं। इन बच्चों के साथ होती है इनकी प्यारी दीदी सूर्यमणि। सूर्यमणि हर रविवार बच्चों को जंगल में ले जाती हैं। झारखंड के इन जंगलों में घूमते समय सूर्यमणि बच्चों को वहां के पेड़ पौधों और जानवरों की पहचान कराती हैं। बच्चों को जंगल में लगी ऐसी क्लास में खूब मज़ा आता है। जंगल को पढ़ना किताबें पढ़ने जितना ही ज़रूरी है, कहती हैं सूर्यमणि। वह कहती हैं, हम आदिवासियों की ज़िंदगी जंगलों से ही जुड़ी है। अगर जंगल नहीं बचेंगे तो हम भी नहीं बचेंगे। तो प्रश्न पूछा जाता है कि कुड़ुक जो है वह कहाँ के लोगों की स्थानीय भाषा है, तो वह झारखंड है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो इसको याद रखिएगा। अब यहाँ पर लिखा है सूर्यमणि का बचपन। बचपन से ही सूर्यमणि को जंगल से बहुत लगाव था। वह स्कूल जाने का सीधा रास्ता छोड़ जंगल के रास्ते से आती जाती थी। सूर्यमणि के पिता की छोटी सी खेती थी। उनका पूरा परिवार पास वाले जंगल से जड़ी बूटी इकट्ठी करके बाजार में बेचता था। उसकी माँ बांस से टोकरी बुनकर और गिरे हुए पत्तों से पत्तल बनाकर बेचती थी। पर जब से शंभू ठेकेदार आया, जंगल से एक पत्ता उठाना भी। सूर्यमणि के गांव के लोग ठेकेदार से डरते थे, पर बुधिया माई नहीं डरती थी। वह कहती, इन जंगलों पर हम आदिवासियों का हक है, हम इनके रखवाले हैं। ठेकेदार की तरह हम जंगल काटते नहीं हैं। हमारे लिए तो जंगल हमारा साझा बैंक है, मेरा या तेरा नहीं। जितनी ज़रूरत है उतना ही हम जंगल से लेते हैं। जंगल का खजाना हम लूटते नहीं।
छोटी सी खेती के सहारे घर चलाना मुश्किल हो रहा था। सूर्यमणि के पिता काम की तलाश में शहर के पास ही रहने लगे, पर फिर भी हालात नहीं बदले। कभी खाना होता, कभी नहीं। मनिया चाचा अपनी पसारी की छोटी सी दुकान से कभी कभी सूर्यमणि के घर अनाज भेज दिया करते। उन्होंने कोशिश करके सूर्यमणि का दाखिला बिसनपुर गांव के स्कूल में करा दिया। उसे वहीं रहकर पढ़ना था। स्कूल से ही फीस, खाना, कपड़े, किताबें सब कुछ मुफ्त मिलने वाला था। पर सूर्यमणि को अपना गांव जंगल छोड़कर दूर जाना पसंद ना था। पढ़ोगी नहीं तो भूखों मरोगी, मनिया चाचा ने समझाया। भूखों क्यों, यह जंगल है ना, सूर्यमणि का जवाब तैयार था। अरे पगली, हम आदिवासियों को अपने जंगलों से हटाया जा रहा है। कहीं खदान खोद रहे हैं, कहीं बांध बना रहे हैं। जंगल के अधिकारी भी सोचते हैं जंगल उनके हैं। मेरी मान पढ़ लिख कर कायदा कानून समझेगी तो शायद जंगल बचा पाएगी। छोटी सूर्यमणि मनिया चाचा की बात कुछ कुछ समझ पाई। सूर्यमणि का सफ़र। तो सूर्यमणि के सफ़र के बारे में लिखा है। लिखा है, विसनपुर गांव का स्कूल देखते ही सूर्यमणि का मन खिल उठा। स्कूल घने जंगल के पास जो था। स्कूल में सूर्यमणि ने खूब मेहनत की और स्कॉलरशिप यानी वजीफा लेकर बीए पास किया। वह गांव की ऐसी पहली लड़की थी। कॉलेज में उसकी पहचान वासवी दीदी से हुई जो पत्रकार थी। उनके साथ मिलकर सूर्यमणि झारखंड जंगल बचाओ आंदोलन का काम करने लगी। इस काम के लिए उसे जगह जगह दूर शहर में जाना पड़ता। उसके पिताजी को यह बात पसंद न थी, पर सूर्यमणि ने जंगल बचाने का काम भी जारी रखा और गांव वालों के हक के लिए भी लड़ना शुरू किया। इसमें उसका साथ दिया उसके बचपन के साथी विजय ने। सूर्यमणि का एक सपना था कि वह अपने कुड़ुक समाज की पहचान बनाए। आदिवासी होने पर जो गर्व उसे महसूस होता है वह सभी गांव वालों को भी हो। सूर्यमणि का एक और साथी था मिर्ची, जो दिन रात उसके साथ रहता। सूर्यमणि अपने सपने और मन की हर बात उसे बताती। मिर्ची सुनता और कहता ची ची। तो मिर्ची कौन है? ये तोता है इनका साथी सूर्यमणि का। यहाँ आप इस चित्र में देख सकते हैं। अब लिखा है सूर्यमणि का तोरांग। सूर्यमणि 21 साल की थी जब उसने वासवी दीदी और कई लोगों की मदद से एक केंद्र खोला। उसने इस जगह का नाम रखा तोरांग। कुड़ुक भाषा में तोरांग का मतलब है जंगल। तो प्रश्न ये पूछा जाता है।
कि तोरांग का क्या मतलब होता है? तो कुड़ुख भाषा में तोरांग का मतलब होता है जंगल। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, इसको याद रखिएगा। आगे लिखा है, सूर्यमणि चाहती थी कि लोग त्योहार सूर्यमणि चाहती थी कि लोग त्योहारों पर अपने गीत गानों को गाएं, उन्हें भूले ना और अपने पहनावे को चाव से पहने। जड़ी बूटियों की समझ और बांस की चीज़ें बनाने की कला बच्चे भी सीखे। अपनी स्कूल की भाषा तो सीखे ही, अपनी कुड़ुख भाषा का रिश्ता भी उससे जोड़ें। यह सब तोरांग केंद्र में होता। तोरांग में कुड़ुख समाज और अन्य आदिवासियों की खास किताबों को संभाल कर रखा गया। गाने बजाने की कई चीज़ें जैसे बांसुरी, तरह तरह के ढोल भी हैं। कहीं अन्याय हो रहा हो, किसी को डर हो, उसकी ज़मीन हड़प ली जाएगी, कोई रोजगार छिन जाने से परेशान हो, जिस किसी को भी मदद की ज़रूरत होती वह सूर्यमणि की मदद लेता। सूर्यमणि सबके हक के लिए लड़ती हैं। सूर्यमणि ने अपने साथी विजय के साथ शादी कर ली है। दोनों साथ में काम करते हैं। आज उनके काम को कई लोग सराहते हैं, उन्हें विदेश भी बुलाते हैं उनके अनुभवों से सीखने के लिए। जंगल के नए कानून बनाने के लिए भी आज वहाँ लोग अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। अब यहाँ से प्रश्न बनता है, जंगल अधि जंगल अधिकार कानून 2007। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। लिखा है, यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है जो लोग कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं। अब प्रश्न में क्या किया जाता है कि जंगल अधिकार कानून कितने वर्ष से रह रहे जंगल में लोगों को उनका जंगल अधिकार कानून। अब यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। लिखा है, यह कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है। जो लोग कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं उनका वहाँ के जंगल और वहाँ पैदा होने वाली चीज़ों पर हक है। उन्हें जंगल से हटाया ना जाए, जंगल बचाने का काम भी उनकी ग्राम सभा करे। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि जंगल अधिकार कानून कब बना, सबसे पहले तो ये पूछा जाता है, तो 2007 में। और कितने वर्षों से रह रहे लोगों का जंगल की चीज़ों पर और जंगल पर अधिकार है, तो 25 साल से रह रहे, कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं वो, उनका जंगल की जंगल में पैदा होने वाली चीज़ों पर हक है। तो ये बात याद रखनी है दोनों, एक तो 25 वर्ष और दूसरा ये कानून कब बना है 2007 में।
आगे लिखा है, हम आदिवासियों के लिए जंगल ही सब कुछ है। हम एक दिन भी जंगल से दूर नहीं रह सकते। तरक्की के नाम पर जंगल में सरकार द्वारा बहुत से प्रोजेक्ट्स चलाए जा रहे हैं। कहीं बाँध बन रहे हैं तो कहीं फैक्ट्री। जंगल जिस पर हमारा अधिकार है, हमसे छीना जा रहा है। इन प्रोजेक्ट के चलते यह सोचने की ज़रूरत है कि हम आदिवासी कहाँ जाएँगे और रोजी रोटी का क्या होगा। इन जंगलों में रहने वाले लाखों जानवर कहाँ जाएँगे? अगर जंगल ना रहे, खानों में से एल्यूमिनियम जैसे खनिज निकाल कर ज़मीन को खोखला कर दें तो बचेगा क्या? सिर्फ़ दूषित हवा और पानी और मीलों दूर तक फैली बंजर ज़मीन। अब यहाँ पे लिखा है, मिजोरम में खेती की लॉटरी। यहाँ से भी प्रश्न बनता है। ये पाठ बहुत अच्छा है और इससे कई प्रश्न बनते हैं, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। यहाँ पर मिजोरम की लॉटरी खेती के बारे में लिखा है, झारखंड के जंगलों के बारे में तुमने सूर्यमणि की कहानी में पढ़ा। अब तुम मिजोरम राज्य के पहाड़ों पर कैसे जंगल होते हैं, वहाँ लोग कैसे रहते हैं, कैसे खेती करते हैं, उसके बारे में पढ़ो। लिखा है, स्कूल छूटने की घंटी बजते ही लौंटे आ डिंगा डिंकीमा ने अपने बस्ते उठाई और चल दिए घर की ओर। बीच में सभी ने झरने से पानी पिया, वहीं पर रखे बाँस के बने कप में। आज सभी बच्चे ही नहीं, उनके साइमा सर भी गाँव पहुँचने की जल्दी में है। आज शाम गाँव की खास सभा बैठने वाली है। इस साल किस परिवार को खेती की ज़मीन मिलेगी, इसकी लॉटरी निकलने वाली है। ज़मीन को साझा मानकर सब लोगों को बारी बारी उस ज़मीन पर खेती करने का मौका मिलता है। बाँस के एक सुंदर बर्तन को हिलाकर उसमें से एक पर्ची निकाली गई। वाह, साइमा सर के परिवार का नंबर पहला आया। वे बोले, झूम खेती की पहली पर्ची मेरे परिवार के नाम आई है। यह मेरे लिए खुशी की बात है, मगर इस साल हम ज़्यादा ज़मीन नहीं ले पाएँगे। पिछली बार मैंने ज़्यादा ज़मीन ले ली थी और मैं अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर पाया था। मेरी बहन झीरी की शादी के बाद स्कूल की नौकरी के साथ अकेले खेती का काम करना मेरे लिए मुश्किल है। साइमा सर ने तीन टीन ज़मीन मांग ली। छोटी माथनी पूछ बैठी, तीन टीन ज़मीन? चामुई ने समझाया, एक टीन बीज हम जितनी ज़मीन में बोते हैं उसे ही एक टीन ज़मीन बोलते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। धीरे धीरे ऐसे ही लॉटरी से गाँव के सभी परिवारों को खेती के लिए बाकी ज़मीन मिल गई। तो प्रश्न पूछा जाता है कि लॉटरी द्वारा खेती कहाँ पर की जाती है, तो भाई मिजोरम में की जाती है, ये बात याद रखनी है। और एक टीन ज़मीन का मतलब क्या होता है कि एक टीन बीज जितनी ज़मीन में बोते हैं उसे ही एक टीन ज़मीन कहते हैं। तो इन सभी बातों को याद रखना है।
अब झूम खेती के बारे में लिखा है तो चलिए पढ़ते हैं। झूम खेती का तरीका निराला है। एक फसल कटने के बाद जमीन को कुछ साल तक आराम करने देते हैं, उसमें खेती नहीं करते। इस जगह को बांस या जंगल, इस जगह जो बांस या जंगल उग जाता है उसे उखाड़ते नहीं, बस गिराकर जला देते हैं। यह राख जमीन में खाद का काम करती है। जमीन को जलाते हुए आसपास के पेड़ न जलें, जंगलों को नुकसान न पहुंचे, यह भी देखना पड़ता है। फिर जब इस ज़मीन में खेती की बारी आती है तो ज़मीन को जोता नहीं जाता, मिट्टी को हल्के से हिलाकर बीज छिड़क देते हैं। एक ही खेत में अलग अलग तरह के बीज जैसे मकई, सब्जियां, मिर्च और चावल बोए जाते हैं। फसल के समय भी अनचाही घास और पौधों को उखाड़ते नहीं, उन्हें गिरा देते हैं ताकि वे ज़मीन की मिट्टी में मिल जाएं। इससे भी ज़मीन उपजाऊ बनती है। अगर किसी परिवार में किसी कारण खेती का काम पिछड़ जाता है तो दूसरे लोग मदद के लिए आ जाते हैं। बस उस परिवार को उन्हें खाना खिलाना पड़ता है। मुख्य फसल चावल की ही होती है। फसल तैयार होने पर उसे घर ले जाना पीठ तोड़ मेहनत का काम है। सड़कें तो है नहीं, बस ऊंचे नीचे पहाड़ हैं। पीठ पर ही लाद कर सारी फसल इन रास्तों से घर तक लानी पड़ती है। कई हफ्ते लग जाते हैं। फसल पकने पर गांव में सबसे बड़ा त्योहार मनाया जाता है। सब साथ में खाना पकाते हैं, खाते हैं और मज़े करते हैं। चेराओ नाच भी करते हैं। इस नाच में ज़मीन पर बांस की डंडी लेकर दो दो लोगों की जोड़ी आमने सामने बैठती है। ढोल की ताल पर डंडियों को ज़मीन पर पीटते हैं। डंडियों के बीच लोग एक कतार में खड़े होकर कूदते हैं और नाचते हैं। मिजोरम में लगभग तीन चौथाई लोग जंगलों से जुड़े हैं। मुश्किल जीवन जीते हुए भी लगभग सभी बच्चे स्कूल जाते हैं। इस चित्र में देखो बच्चे कैसे मस्ती में पत्तों से सीटी बजा रहे हैं। ऐसी कई सीटियां तुमने भी बजाई हैं। तो प्रश्न पूछा जाता है कि चेराव नृत्य कहाँ के लोग करते हैं, तो वह मिजोरम के लोग करते हैं। इसको भी याद रखना है और ये प्रश्न पूछा भी गया है। तो इस लेसन में बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों को जाना है और इस लेसन से कई प्रश्न बनते हैं, तो इसको याद रखना है जो भी महत्वपूर्ण तथ्य बताए हैं। अगला लेसन देखते हैं इस, इसी वीडियो में। तो अगला लेसन है किसकी झलक किसकी छाप। तो इससे इसमें बताया गया है, रिश्तों के बारे में बताया गया है, किसकी मौसी कौन, और इन सब इन सबसे प्रश्न नहीं बनते हैं, प्रश्न बनता है यहाँ से, तो उसी महत्वपूर्ण तथ्य को पढ़ते हैं। मटर के प्रयोग चिकने या खुरदरे, तो इससे प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए ऑस्ट्रिया में रहने वाले ग्रेगोर मेंडल का जन्म सन 1822 में एक गरीब किसान परिवार में हुआ था। उन्हें पढ़ाई का बहुत शौक था, पर परीक्षा के नाम से ही पसीने छूटते थे। क्या तुम्हारा भी कुछ ऐसा ही हाल है? यूनिवर्सिटी की पढ़ाई के पैसे न होने के कारण उन्होंने एक मठ में रहकर मुनि बनने का सोचा, ताकि वहीं से उन्हें आगे पढ़ने का मौका भी मिल सके, जो मिला भी। पर विज्ञान शिक्षक की पक्की नौकरी के लिए उन्हें फिर एक परीक्षा देनी पड़ी। उक्त घबराहट के मारे वे परीक्षा से भाग जाते और फेल होते रहे। खैर, उन्होंने विज्ञान के प्रयोग करना नहीं छोड़ा। सात साल तक मठ के बगीचे में अट्ठाईस हजार पौधों पर बारीकी से कई प्रयोग किए, ढेरों आंकड़े इकट्ठे किए और एक नई बात खोज निकाली। ऐसी बात जो उस समय के वैज्ञानिकों को समझ ही नहीं आई थी। मेंडल के मरने के कई साल बाद ही वे समझ पाए थे, जब कुछ और लोगों ने ये प्रयोग किए और पाया कि मेंडल ने इस पर पहले ही लेख लिखा है। मेंडल ने पौधों में क्या पाया था? उन्होंने पाया कि मटर के पौधों में कुछ ऐसे गुण होते हैं जो जोड़ियों में आते हैं, जैसे बीज का चिकना या खुरदरा होना, पीला या हरा होना और पौधे के तने का लंबा या नाटा होना, नाटा यानी छोटा। पर चिकने बीज वाले और खुरदरे बीज वाले पौधों के बच्चे भी यानी अगली पीढ़ी के पौधों में भी बीज या तो चिकने या खुरदरे होते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक बीज थोड़ा चिकना और थोड़ा खुरदरा बन जाए। इसी तरह रंग के गुण में अगली पीढ़ी के पौधों के बीज या तो पीले होते या हरे। पीला और हरा गुण मिलकर कोई नए रंग का बीज नहीं बनाते। यही नहीं, मेंडल ने तो यह भी बताया कि मटर की अगली पीढ़ी के पौधों में ज़्यादा पीले बीज वाले ही होंगे। इसी तरह उन्होंने बताया कि अगली पीढ़ी में चिकने बीज ज़्यादा होंगे। तो प्रश्न पूछा जाता है कि मेंडल ने किस पौधे पर प्रयोग किया था, तो मटर के पौधे पर प्रयोग किया था, इसको याद रखना है। तो इस लेसन में यही महत्वपूर्ण था। अगला लेसन देखते हैं। तो EVS का आखिरी लेसन है फिर चला काफिला। तो इसमें से प्रश्न नहीं बनते हैं, जिस जिस लेसन से प्रश्न बनते हैं उन सबको पढ़ा दिया है और लेसन तो सभी पढ़े हैं, एक भी लेसन को छोड़ा नहीं है। तो इसमें प्रश्न ज़्यादा नहीं बनते हैं इस लेसन से। तो आज ये EVS की लास्ट क्लास है। क्लास फोर की EVS के जितने भी लेसन थे सबको पढ़ा है। क्लास फिफ्थ की EVS की बुक के जितने भी लेसन थे सबको कंप्लीट किया है। तो आज ये लास्ट क्लास है। आज के बाद डेली इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस हुआ करेगी। तो आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।